नमस्ते किसान भाईयू अभी अपने सभी इस एरिया में अनार का कटिंग हो रहा है और इत्रेल हो रहा है तो लगबग इत्रेल कटिंग के और इत्रेल के बीच में ज्यादा अंतर ना रखे और जो आप बेसल डोस बर रहे उसमें ऑर्गनिक मैटर कंपोस्ट गोबर का उप् जी तकि आगे आने वाली समस्या जो आती अपनी टक की आना वगर ये जड़े अगर अपने मजबूत रही तो बहुत सारी बीमारिया कम आएगी गए साल का आपको अनुगों हो गया है कि सब तरह के पिस्टिसेट्स यूज करके भी अपनी बीमारिया कंट्रोल नी हुई थ जहां जहां जड़े मजबूत थी और्गानिक मैटर अच्छा था वहां पे बीमारिया काफिया तक कंट्रोल हो गई नई के बाराबर थी इसलिए जेविक चीजों पी ध्यान दीजी और अपना जो एन पीके का शडूल होता है उस पी ध्यान दीजी जैसे आपका गए साल फ उसमें अगर एन पेकी की मातरा पेंदाउन ज्यादा होगी तो बीमारिया ज्यादा आएगी और आपके इत्रेल करते समय पेड़ का आपकी स्थिती कैसी रखे आपने गर्मी में इस साल गर्मी ज्यादा थी अगर ज्यादा पेड़ कम जो रहे तो इत्रेल का डोस ज्यादा की नहीं दन्यवाद है और लगबग जो आप खाद दे रहे हैं आपका अगर फर्स्ट क्रॉप है जैसे अपना दो साल का या तीन साल का पहली फसल ले रहे हैं तो कम से कम उसका 30 किलो गोबर होना चाहिए प्रति पोदा कंपोस्ट वाला और अगर चार साल के पास साल के पेड सकते हैं तो और बाकि उसके साथ जो मिक्स करना है आपका डिया पी हुआ माइक्रोंटन वा यह चीजे मिक्स कर दीजी और लगबग माइक्रोड़ा का उपयोग भी अच्छा करें जिससे आपके जड़े सुरक्षित रहेगी और अपना लिक्विड फर्टिलाइजर है या क परियात मातर हम उठाएगा और एकदम से ज्यादा डोसिस आप लोग अगर डालते बारिश से क्या होता है कि वह उसका विगटन हो कि वह एक अपना लियर होता है आदे फिट के नीचे अगर चले गए तो आपना कोई काम का नहीं है इसलिए हो सके हर पानी के साथ कुछ ना कि वह उसका विष्ट ना जाए बारिश के समय जब आप इत्रेल करोगे तो मोसम का अंदजा ले लिजिए कम से कम अपने को चार से पाच गंटा मिलना चाहिए इत्रेल करनी के बाद और हो सके तो सुबस जल्दी किजिए क्योंकि बारिश लगबक देखा जाए तो दो पेर के बाद स्टार्ट होती है तो आप सुबस जल्दी इत्रेल का अस्पे कर दीजी